मंजिल मिले या न मिले, मंजिल की जुस्तजू में मेरा कारवां तो है। हर कोई इंसान सफल होना चाहता है और उसके लिए कोशिश भी करता है, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं जो इस सफलता को हासिल करके कामयाबी की उस बुलंदी को हासिल कर लेते हैं। ऐसा क्या होता है उनमें जो वो इतने सफल हो जाते हैं? कहीं न कहीं कोई ऐसी चीज़ होती है जो सबसे अलग होती है उनके पास। जी हाँ दोस्तों, वो होती है वो गलतियाँ नहीं करते हैं जो गलतियाँ आमतौर पर सभी करते हैं, तभी वो लोग अपनी सफलता को इतने अच्छे तरीके से पाकर कामयाबी हासिल कर लेते हैं। हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं anchor Ranjana Jain अपने चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज एक ऐसे ही विषय को लेकर मैं आपसे जुड़ी हुई हूँ। अगर आप एंकरिंग करते हैं और आप एक अच्छे anchor बनना चाहते हैं तो आज मैं आपको ये बताऊंगी कि ये तो आपने बहुत सुना होगा कि एंकरिंग ऐसे करना चाहिए, एंकरिंग, लेकिन आपने कभी ये नहीं सुना होगा कि क्या नहीं करना चाहिए, क्या करना चाहिए ये बहुत से लोगों ने बताया होगा। लेकिन आज मैं आपको ये बताऊंगी कि एंकरिंग करते वक्त हमें क्या नहीं करना चाहिए। उन सावधानियों को बरतकर हम उन गलतियों को ना दोहराकर अपनी छवि को बरकरार रख सकते हैं और अपने कार्यक्रम को यादगार बना सकते हैं, हम उन गलतियों को नहीं करके। तो आज जानते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं या ऐसे कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं जो हम एंकरिंग करते समय वो गलतियां ना करें। तो चलिए दोस्तों, ये खास वीडियो आज आपके लिए है अगर आप एक अच्छे anchor बनना चाहते हैं तो शुरू करते हैं आज का ये खास वीडियो आपके लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी, करें तो मैं ये कहूँगी कि जब भी आप एंकरिंग करें तो अपनी जो नेचुरल आवाज़ रहते हैं उसमें ही आप एंकरिंग करें, क्योंकि आप अलग अपनी टोन बदल देते हैं, अपनी आवाज़ बदल देते हैं तो उसमें वो मज़ा नहीं आता है और वो प्रभाव नहीं दिखता है जो वास्तविक आप में है। अगर आप ओरिजिनल आवाज़ में अगर एंकरिंग करेंगे तो वो सबके दिलों तक ज़्यादा पहुँचेगी और आपको भी कहीं ना कहीं आत्मविश्वास आपका जगा हुआ महसूस लगेगा। तो या कुल मिला के ये कहना है कि जब भी आप एंकरिंग करें अपनी जो नेचुरल आवाज़ रहती है उसमें करें, बनावटी आवाज़ में बिल्कुल नहीं करें। दूसरी बात ये बताना चाहूँगी दोस्तों कि जब भी आप इस एंकरिंग करते हैं और जब किसी भी परफॉर्मेंस के लिए या किसी भी कार्यक्रम में जब किसी के नाम के अनाउंस करने की बारी आती है तो आप उनके नाम को सही तरीके से अनाउंस कीजिए, क्योंकि किसी का नाम अगर आप गलत तरीके से अनाउंस करते हैं तो वो आपकी एंकरिंग की छवि को बिगाड़ता है और वो आपकी इमेज को भी बिगाड़ता है। तो मेरा कहने का मतलब है कि बहुत सी बार हमको कार्यक्रम की लिस्ट मिल जाती है, लेकिन बहुत सी बार कुछ नाम को हम सही से प्रोनाउंस नहीं कर पाते हैं, उनका उच्चारण सही नहीं कर पाते हैं और उस नाम को हम गलत रूप में अनाउंस कर देते हैं, तो वो चीज़ बहुत ख़राब लगती है, गलत लगती है। तो अगर अगर आपके पास लिस्ट आती है तो आप जो भी उस कार्यक्रम का ऑर्गेनाइज है आप उनसे क्रॉस चेक कर ले लिस्ट को, एक बार उसमें जो नाम दिए हैं उनको टेली कर ले, उन नाम को पूछ ले कि ये नाम किस तरह से, एक बार उनके सामने पढ़ ले आप उनको, ताकि कोई गलती आ रही हो नाम सुनने में या समझने में तो वो आपका क्लियर हो जाए और आप जब एंकरिंग करें तो उनका नाम आप सही तरीके से अनाउंस कर सकें और आपका कार्यक्रम अच्छा हो सके। अगली बात ये बताना चाहूँगी कि दोस्तों, जब भी आप किसी कार्यक्रम की कोई इवेंट में जाते हो और आपको जब होस्ट करते हैं, एंकरिंग करते हैं, तो मैं कहूँगी कि आप जब भी अपने कार्यक्रम की शुरुआत करें तो जब तक 50% ऑडियंस वहाँ पर मौजूद ना हो तब तक आप अपने कार्यक्रम की शुरुआत बिल्कुल ना करें। क्योंकि बहुत सी बार होता है कि हम जिस कार्यक्रम में जाते हैं तो कार्यक्रम शुरू होने में जब पब्लिक मान लो जी 10, 15, 20, 25 पब्लिक आके यहाँ ऑडियंस बैठ जाती है, तो जिसने भी कार्यक्रम को ऑर्गेनाइज़ किया है वो आपसे आकर रिक्वेस्ट करते हैं कि सर आप कार्यक्रम को शुरू कीजिए, पब्लिक बोर हो रही है और पब्लिक आप माहौल जमाएंगे तो ही माहौल जमेगा, आप शुरुआत तो कीजिए। अगर वो इस तरह से आपसे रिक्वेस्ट करके कहते हैं तो आप भी बड़ी विनम्रतापूर्वक कह सकते हैं उनसे कि सर इतनी कम ऑडियंस में मैं अपने कार्यक्रम की शुरुआत नहीं कर सकता हूँ सर, जब तक 50% यहाँ पब्लिक नहीं आ जाती है तब तक मैं अपने कार्यक्रम की शुरुआत नहीं कर पाऊँगा। इस विनम्रतापूर्वक कहकर आप अपनी बात को कह सकते हैं। उसमें होता ही है दोस्तों कि बहुत सी बार क्या है, कम ऑडियंस रहती है और अपने कार्यक्रम की आप शुरुआत कर देते हैं तो आधा प्रभाव तो आपका वहीं ख़त्म हो जाता है। क्योंकि मैं बहुत सी बार अपने वीडियो में ये कह चुकी हूँ कि शुरुआत के पाँच मिनट हमारे लिए बहुत प्रभावपूर्ण होते हैं, क्योंकि first impression the last impression होता है। तो जब हम अपनी पाँच मिनट शुरुआत के हम इतनी कम पब्लिक में अपनी शुरुआत कर देंगे तो जब पब्लिक इकट्ठी होगी तब तक का जो आपकी इमेज रहेगी वो प्रभाव नहीं छोड़ पाएगी। तो जब जब एक आपका जो प्रभाव रहता है, प्रदर्शन रहता है शुरुआत का, वो वाकई में ऐसा होना चाहिए जो सबकी नज़रों में पहली नज़र में उतर जाना चाहिए। तो कम पब्लिक में आप कभी भी अपने कार्यक्रम की शुरुआत ना करें। अगली बात ये बताना चाहूँगी कि आप ऑडियंस में बार बार तालियां बजाने के लिए किसी को मजबूर ना करें, क्योंकि बार बार किसी भी परफॉर्मेंस के बाद आप कहेंगे ज़ोरदार तालियों से इनका स्वागत कीजिए, ज़ोरदार तालियों से इनका स्वागत कीजिए, ये गलत प्रभाव है। ये कभी भी ऑडियंस को मजबूर नहीं करना है। आपकी अगर एंकरिंग में दम होगा और आप ऐसी कोई बात कहेंगे तो आपको कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। पब्लिक ऑडियंस अपने आप ही ताली बजाएगी, क्लैपिंग करेगी और चारों ओर तालियों की गड़गड़ाहट सुनाई देगी। क्योंकि ये कहने और करने की बात नहीं है, ये जब दिल से एक आवाज़ निकलती है और अपने हाँ अपने आप ही अगर कोई अच्छी बात होगी और आपकी एंकरिंग अगर उनको पसंद आएगी तो वो खुद ब खुद तालियां बजाने लग जाएंगे, इसलिए आप उन पर फोर्स मत कीजिए। अगली बात ये बताना चाहूँगी, हर बार मैं ये मेरी पहले भी वीडियो में मैं कह चुकी हूँ और आज फिर कहूँगी कि जब भी एंकरिंग करें तो शुरुआत शानदार होना चाहिए और एंड यादगार होना चाहिए। जब भी आप अपने कार्यक्रम की ओपनिंग करते हैं तो कुछ यूनिक तरीके में से कुछ अलग हटके होना चाहिए। जब भी आप एंट्री लेते हैं कार्यक्रम को होस्ट करने के लिए तो वो भी शानदार होना चाहिए। उसी तरह उसका अंत भी ऐसा होना चाहिए, कुछ ऐसी चीज़ आपको बोलना चाहिए जब आपके कार्यक्रम का अंत हो। जिस तरह से आपने ओपनिंग का ध्यान रखा है उसी तरह से आपको एंडिंग का भी ध्यान रखना है। लास्ट में आपको कुछ ऐसा कहकर जाना है, चाहे वो कोई शेर हो, shayri हो या कुछ दिल से जुड़ी हुई ऐसी बात हो जो आप लोगों तक पहुंचाएं और वाकई में उनके हार्ट को टच कर जाएं वो लाइनें, तो और ये प्रोग्राम वो कभी ना भूल पाएँ। तो यानी ओपनिंग शानदार और एंडिंग यादगार होना चाहिए। अगली बात बताना चाहूँगी दोस्तों कि समय का विशेष ध्यान दें। बहुत सी बार ये होता है कि हम किसी इवेंट को होस्ट करते हैं तो एक हर प्रोग्राम के कई कार्यक्रम होते हैं, उसमें बहुत से फंक्शन होते हैं और सब एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, क्योंकि उनको सही समय पर सही वक्त पर अगर हम ख़त्म कर देते हैं तो हर प्रोग्राम बेहतर से बेहतर हो सकता है। तो हम जब एंकरिंग कर रहे हैं तो हमें समय का विशेष ध्यान रखना है ताकि सामने वाले का जो कार्यक्रम का शेड्यूल है वो ना बिगड़ पाए। हमें एंकरिंग में इतना अनवांटेड भी नहीं बोलना है कि हम सब कुछ भूल जाएं और सिर्फ अपना ही राग अलापते रहें और हम जो काम की चीज़ नहीं है वो भी हम कहते जाएं और अपनी बात को बढ़ाते जाएं, वो गलत प्रभाव छोड़ेंगे। कम समय में अपनी बात को प्रभावपूर्ण तरीके से कहना ही एक अच्छे anchor की विशेषता होती है। तो कम समय में आप अपनी अच्छी बात को कहें और सही समय पर अपने कार्यक्रम को समाप्त करें, ये सबसे अच्छी एक सफल anchor की सबसे बड़ी बात होती है। और अगली बात ये बताना चाहूँगी दोस्तों कि बहुत सी बार मैं कहती हूँ कि हमें प्रोग्राम की जब एंकरिंग करते हैं तो हमें ऑडियंस से कनेक्ट होना चाहिए। वो बात बिल्कुल बराबर है, हमें ऑडियंस से कनेक्ट होना चाहिए, लेकिन हमें अपनी लिमिट को ध्यान में रखना है। हमें बहुत ज़्यादा भी फ्रेंडली नहीं होना है और बहुत ज़्यादा भी आई कांटेक्ट बना के नहीं रखना है, क्योंकि बहुत सी बार ऐसा होता है कि हम बहुत ज़्यादा फ्रेंडली होने के चक्कर में कहीं न कहीं ज़्यादा हंसी मजाक करने लग जाते हैं, जिससे किसी के आत्मसम्मान को भी ठेस पहुंचती है, किसी को बुरा भी लग सकता है। इसलिए हर चीज़ को अपने लिमिट, अपने दायरे में रहकर करना चाहिए। कार्यक्रम हमारा सुचारू रूप से चलता रहे और उस कार्यक्रम को में हम भी खुश रहें और सबको खुश रख सकें।
तो इस चीज़ का हमें विशेष ध्यान देना है। और तो आपकी बॉडी लैंग्वेज एक महत्वपूर्ण किरदार अदा करती है। तो यानी आप जब भी होस्ट करें तो अपनी बॉडी लैंग्वेज पर ध्यान दें, आप कुछ भी ऐसा मूवमेंट ना करें जो भद्दा लगे दिखने में। जैसे बहुत सी बार हाथ पीछे कर लेना, आगे पीछे होना, इधर उधर हिलना ढुलना, कभी हाथ इधर होना कभी उधर होना, ये आपकी छवि को ख़राब करते हैं, आपके इम्प्रेशन को डाउन करते हैं। तो आप एक जो प्रॉपर बॉडी रहती है आपको होस्ट करते हुए ऐसी रखना है ताकि आपका कॉन्फिडेंस अपने आप झलके उसमें। जब आप सही तरीके से बॉडी को रखेंगे तो आपका आत्मविश्वास भी उतना बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अगली बात ये बताना चाहूँगी कि दोस्तों, जब भी आप कार्यक्रम के एंकरिंग करते हैं और किसी के नाम को अनाउंस करने की जब बारी आती है तो हर किसी का नाम आप बड़े रिस्पेक्ट के साथ लीजिए और पूरे कार्यक्रम में आप जब भी किसी ऑडियंस से बात करें तो हर किसी को रिस्पेक्ट के साथ बुलाएँ और उन्हें पूरा रिस्पेक्ट दें। उससे आपकी जो एंकरिंग करने में चार चाँद लग जाएँगे। बताना चाहूँगी कि जब भी आप किसी एंकरिंग या कार्यक्रम को होस्ट करने जाते हैं तो आप कभी भी ऑडियंस के बीच में कार्यक्रम शुरू होने से पहले कभी किसी को नहीं दिखे। जी हाँ दोस्तों, यह महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि बहुत सी बार ऐसा होता है कि कार्यक्रम शुरू होने में देर रहती है और आप समय से पहले अगर पहुँच जाते हैं तो कभी आप इधर घूम रहे होते हैं, कभी उधर घूम रहे होते हैं, तो मतलब पब्लिक आपको पहले से देख चुकी होती है और वो समझ जाती है कि ये anchor है। कहीं आप साइड में बैठे हुए कभी किसी कागज़ पर लिख रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो इससे पता चलता है कि कार्यक्रम को आप होस्ट करने वाले हैं, तो वो आपको पहले से देख चुकी होती है, तो आधा जो आपका इम्प्रेशन रहता है वहीं ख़त्म हो जाता है। तो कुल मिलाकर ये कहने का मतलब है कि आप जब भी किसी कार्यक्रम को होस्ट करें तो ऑडियंस को बिल्कुल भी नहीं दिखे, मल-, मतलब आप कहीं दूसरी जगह किसी रूम में जाकर, अगर रूम अवेलेबल नहीं हो तो आप किसी पार्क में जाके आसपास, या ना हो तो आप stage के पीछे ही जाकर कुछ चेयर लगाकर बैठ सकते हैं और अपने आप को छुपा सकते हैं, या कह सकते हैं आप मिस्टर इंडिया बन सकते हैं। तो जब तक कार्यक्रम की शुरुआत ना हो आप ऑडियंस के बीच में ना आए, पब्लिक को ना दिखे, क्योंकि अगर आप जब कार्यक्रम शुरू होता है और पब्लिक के बीच में आते हैं तो आपका एक अलग ही प्रभाव गिरता है, लोगों के मन में एक उत्सुकता रहती है आपको जानने की और सुनने की, तो वो आपके कार्यक्रम को बखूबी बहुत अच्छी तरह के से सामने लाती हैं, उसका परिणाम भी अच्छा देती हैं। तो कुल मिला के हैं कि अपने आप को आप मिस्टर इंडिया बना के रखें। और अगली बात ये बताना चाहूँगी दोस्तों कि जब भी आप किसी कार्यक्रम को एंकरिंग करें तो जो आपके शेरो शायरियों का कहने का अंदाज़ है वो सबसे अलग हटके होना चाहिए। जब भी आप शेरो शायरियों को यूज़ करते हैं तो बड़ी भावनात्मक रूप से करें, बड़ी आत्मीयता के साथ करें, क्योंकि शेरो shayri को कहने का जो अंदाज़ रहता है वो ऑडियंस के ऊपर बहुत गहरा प्रभाव छोड़ता है। तो मान लीजिए एक shayri मैं आपको बताती हूँ, उसको कहने का तरीका किस तरह से होना चाहिए। पहले मैं आपको वो तरीका बताती हूँ जो बिल्कुल अच्छा नहीं है। जैसे एक shayri मैं आपको कह के सुनाती हूँ।
आप किसी को मोटिवेट करते हुए कुछ कहना चाहते हैं और बताना चाहते हैं और आप कहना चाहते हैं उनको उत्साहित करने के लिए, तो आप ये shayri आप इस तरीके से कहते हैं। दिल की धड़कनों में अपने होने का एहसास करें, दिल की धड़कनों में अपने होने का एहसास करें, औरों पर न सही खुद पर तो विश्वास करें। निराश होकर बैठने की ज़रूरत नहीं, आओ इन अंधेरों में रोशनी की तलाश करें, रोशनी की तलाश करें। एक ये तरीका हुआ बोलने का। अब इस तरीके में वो बात नहीं है जो होना चाहिए। ये मेरे ख्याल से बहुत सिंपल तरीका है और गलत तरीका भी है, अच्छा नहीं है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। लेकिन इसी चीज़ को हम किस तरीके से बोले ताकि इसका प्रभाव सबके ऊपर रहे। किसी को उत्साहित करते हुए आप इस तरह से कह सकते हैं कि दिल की धड़कनों में अपने होने का एहसास करे, औरों पर न सही खुद पर तो विश्वास करे। निराश होकर बैठने की ज़रूरत नहीं, निराश होकर बैठने की ज़रूरत नहीं, आओ इन अंधेरों में रोशनी की तलाश करें, रोशनी की तलाश करें। तो कुछ इस तरह से कहेंगे तो वाकई में लगेगा कि आपकी इन पंक्तियों में वो जान है और वो सबके दिलों तक चली जाएगी। तो आप जब भी शेरो शायरियों का प्रयोग करें तो बड़ी आत्मीयता और भावनात्मक रूप से करें और अपने हाव भाव के साथ करें, तो उन शेरो शायरियों को सुनने में भी मज़ा आएगा और आपके कार्यक्रम में वो चार चांद लगा देंगी। अगली बात दोस्तों ये बताना चाहूँगी कि आप अपनी आवाज़ को ये कहना चाहूँगी कि सबसे लास्ट पॉइंट आपको बताना चाहूँगी कि आप अपनी आवाज़ को अप एंड डाउन रखें, यानी पूरी एंकरिंग करते वक्त आपको अपनी आवाज़ कब तेज़ रखना है और कब स्लो रखना है, ये आपकी स्क्रिप्ट के ऊपर डिपेंड करता है और आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको कब कैसा बोलना है, क्योंकि जब आपको कोई बात अच्छी आवाज़, तेज़ आवाज़ में बोलना है, जोश के साथ बोलना है, एनर्जी के साथ बोलना है, तो आप अपनी आवाज़ का वॉल्यूम बढ़ाकर रखेंगे। और जब कोई इमोशन से जुड़ी हुई बात आती है तो उस बात को आप थोड़ा सा स्लो, धीमी आवाज़ में कहेंगे तो वो आपके इस प्रोग्राम को और शानदार बना देगी। तो ये आपकी स्क्रिप्ट के हिसाब से आपको डिसाइड करना है कि आपको कब अपनी आवाज़ को अप एंड डाउन रखना है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे जो आप लोगों से मैंने शेयर करें अपने अनुभव के आधार पर। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखकर, इन सावधानियों को बरतकर हम एक सफल anchor बन सकते हैं। आज मैंने ये बताया कि एंकरिंग करते वक्त हो, करते हुए हमें ये गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है और इन गलतियों को कभी भी नहीं दोहराना है। अगर हम ये गलतियाँ नहीं करेंगे तो हम एक सफल anchor कहलाएंगे और हमारे कार्यक्रम को भी हम सफल बना पाएंगे। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण सावधानियाँ और टिप्स आप ज़रूर फॉलो करना और एक अच्छे anchor anchor बन के आप अपनी अच्छी पहचान और अपनी छवि को बनाए रखना और अपने कार्यक्रम को सफलतम बनाना। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और आपको ये वीडियो कैसा लगा इसको।
मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं और साइड में दिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरा हर आने वाला वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। और जिन लोगों ने ये मुझे मेरे चैनल पर पहली बार देखा है, इस छोटे से परिवार का एक हिस्सा बन जाइए। तो आप मुझे इसी तरह सपोर्ट करते रहिए, तो मैं आपका दिल से आभार और धन्यवाद कहूँगी। और फिर दोस्तों ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ, और आपको किसी और टॉपिक पर अगर कोई वीडियो चाहिए तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए, मैं उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगी और आपकी हेल्प कर सकूंगी, तो मुझे काफ़ी खुशी मिलेगी इस बात की। तो चलिए दोस्तों, फिर अगले वीडियो में आपसे मुलाकात करूंगी। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, धन्यवाद।